आज हम लोग कोई रेसिपी के बारे में नहीं बात कर रहे हैं आपने तो जान लिया होगा तामलल से कि हम लोग टॉप 5 मिक्सर ग्रेंडर के बारे में जान करें लेंगे मिक्सर ग्रेंडर किचन का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा है उसके बिना काम चलना बहुत ही मुश्किल है आजकल तो अक्चली मेरे गर में मिक्सी थोड़ा कराब हो गया था तो मैंने सोचा कि अभी नया लेने का टाइम आगया है तो मैंने मैं साथ कभी डगभी ऐसा हुआ होगा कोंसा लेना है कन सा माडल अच्छा है कॉन सा मेरे किचन के जरूरत के हिसाब से ठीक रहेगा तो मैंने सोचा अगर यह मेरा अपना रिव्यू और मैंने जो लिस्ट बना है आपके साथ शेर करोना तो रबहुत आपके लिए भी यूसफ स्क्रेप कर दीजेगा और बेल ऐकान को एक्टवेट कर दीजेगा मिक्सी लेने के पहले हम लोगों को यह मेरे जो बोल रहे हूं उन सब चीजों को ध्यान रखना चाहिए उसमें पहला आता है मोटर का कैपैसिटी और उसका स्पीड और वारेंटी कितना साल का मिल रहा है और उसका accessories मतलब jars कितने मिल रहा है कौन सा-कौन सा jars मिल रहा है और space कितना occupied कर रहा है क्योंकि space भी बहुत ही important है और budget हमरा budget के हिसाब से हो है कि नहिक चलिए अब देखती है 5 best mixer grinders और उनके features पहला हम लोग देखेंगे बजाज classic mixer grinder इसका wattage है 750 और इसका speed है 20,000 rpm अच्छा speed है 18,000 से अब आउ जो भी speed है बहुत ही अच्छा है इसके साथ हमको 3 jars मिलेगा और 5 साल का motor पे warranty मिलेगा और 2 साल का product पे warranty मिलेगा average prices का है 3000 यह wattage 750 होने के वज़े से यह चोटे families के लिए suit हो जाएगा next हम लोग देखेंगे philips viva collection है इसका भी wattage 750 है मतलब nuclear family के लिए best suit हो जाता है इसका speed है 15,000 rpm है but normal Indian kitchen के लिए 18,000 से 24,000 का mixer grinder best होता है यह एकी desert voltage है यह model पे और इसके साथ मिलता है 4 jars मिलता है और warranty में motor पे 5 साल की warranty और product में 2 साल की warranty मिलता है और इसका average price 4,400 के range में है next हमारे जो list में है वो प्रिती जोडियाक mg218 model वाला mixer grinder इसका भी wattage 750 है और इसका speed 18,000 rpm है तो यह best suit होता है 4 से 6 लोगों के Indian family के हिसाब से इस पे एक और advantages है कि 5 jars मिलता है इसके हिसाब से और motor पे 5 साल की warranty और product पे 2 साल की warranty है यह average prices का 8,000 के करीबन है यह one of the best mixi है बाट थोड़ा space occupy करता है और wattage 750 है यह दोनों छोटा सा disadvantage चोड़के यह बहुत ही अच्छा mixer grinder है next हम लोग देख रहे है सुजाता dynamics DX का mixer grinder इसका wattage है 900 मतलब बहुत ही अच्छा है 750 से लेके जो भी उपर जो रहता है 1000 तक वो इंडियन किचन के लिए बहुत ही अच्छा रहता है और इसका speed तो 22,000 RPM है तो दीबेस्ट है मतलब काम जल्दी हो जाता है इसका 30 जार मिलता है इसके साथ और warranty दो साल motor पे दो साल product पे मिलता है इसका average price है 5,800 रुपीस last but not the least हम लोग देखेंगे Bosch True Mix Pro Mixer grinder इसका wattage 1000 है बहुत ही बढ़िया है और speed 24,000 RPM है इसके साथ 4 jars मिलते है और warranty में 2 साल motor पे मिलता है 2 साल product पे मिलता है और इसका average price 6,500 के आसपास है इस price के हिसाब से इसका wattage और speed दोनों भी बहुत ही अच्छा है साथी साथ jars 4 मिल रहा है और sleek body और steady body है मुझे एकीन है ये वीडियो आपको अच्छा वाला mixi choose करने के लिए मदद हो जाएगा ये वीडियो आपको useful रहा तो like कीजिए दोस्तों के साथ share कर दीजिएगा और channel को अभी तक subscribe नहीं किया तो subscribe करके bill icon को activate कर दीजिएगा कर दो कर दो